नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजार की चाल के अंदर। मैं हूं आपके साथ अखिलेश शेट्टी और बाजार की चाल में चर्चा करने जा रहे हैं यहाँ पे कृषि फसलों के बारे में, कृषि फसल वायदा बाजार के बारे में। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी के साथ कारोबार दर्ज किया जा रहा है और उस पर जानकारों का क्या कहना है, जानकार क्या बता रहे हैं कि आगे जाके किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल सकती है, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम यहाँ पे कृषि फसलों में कैस्टर सीड से। तो शाम के कारोबारी सत्र में हम देख रहे हैं कि कैस्टर सीड का नवंबर वायदा पैंसठ सौ बारह पर है और कैस्टर सीड का दिसंबर वायदा छियासठ सौ पर है, कारोबार कर रहा है और सड़सठ सौ दस का हाई लगा चुका है, पौने एक फीसदी की करेक्शन है। हम देख रहे हैं कि कैस्टर सीड के नवंबर और दिसंबर वायदा दोनों के ही अंदर शाम के कारोबारी सत्र में एक हल्की सी करेक्शन के साथ कारोबार दर्ज किया जा रहा है। लेकिन यहाँ से एक आज हम देख रहे हैं कि जो नवंबर वायदा छियासठ सौ के ऊपर का हाई लगा चुका है और जो दिसंबर वायदा है वो ऑलरेडी ही छियासठ सौ के ऊपर कारोबार कर रहा है और सड़सठ सौ के ऊपर का हाई लगा चुका है। नवंबर वायदा की एक्सपायरी पास है तो हो सकता है कि नवंबर वायदा क्लोजिंग होते होते, नवंबर कॉन्ट्रैक्ट की हो, क्लोजिंग होते होते कैस्टर सीड के नवंबर वायदे में सड़सठ सौ के ऊपर के भी लेवल्स देखने को मिल जाए, अड़सठ सौ तक ऐसा देखने को मिल सकता है। लेकिन दिसंबर वायदा की बात करें तो दिसंबर वायदे में कंफर्म है कि जानकार अभी कंफर्मेशन दे रहे हैं कि कैस्टर सीड की कीमतों में अड़सठ सौ के लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं। तो ओवरऑल रुझान जो रहेगा कैस्टर सीड में तेजी का रहेगा। आ, इस बार मानसून की जो अच्छी मानसून की में अच्छी बारिश जो देखने को मिली है उसकी वजह से कैसर की जो बुआई का रकबा है वो थोड़ा बढ़ता हुआ नज़र आ सकता है। हालांकि रकबा पिछले साल के मुकाबले कम ही रहेगा, लेकिन जो बारिश अच्छी हुई है उसकी वजह से कैसर के रकबे में थोड़ी बढ़ोतरी भी हल्की फुल्की देखने को मिल सकती है, जिसकी वजह से कैसर की कीमतों को सपोर्ट मिलता रहेगा। और दूसरा, कैस्टर मील और कैस्टर oil दोनों की ही डिमांड अच्छी खासी, एक्सपोर्ट डिमांड भी और इंडस्ट्रियल डिमांड भी, जिसकी वजह से कैस्टर की कीमतों को समर्थन मिलता रहेगा और कीमतें आगे और ऊपर जाती हुई नज़र आ सकती हैं। तो कैस्टर सीड में ओवरऑल रुझान अभी हाल फिलहाल में तेजी का देखने को मिलता रहेगा। यहाँ से बात करें अगर बिनौला खल की, बिनौला खल का दिसंबर वादा देख रहे हैं चौबीस सौ तिरानवे पर कारोबार कर रहा है और पच्चीस सौ पच्चीस का हाई लगा चुका है। लगभग आधे फीसदी की जो करेक्शन है बिनौला खल के दिसंबर वादे में शाम की कारोबारी सत्र में बनती हुई नजर आ रही है। दरअसल बिनौला खल की कीमतों को हमने एन सी डी एक्स पर चौबीस सौ से लेकर पच्चीस सौ के दायरे में, एक सीमित दायरे में कारोबार करते हुए देखा है, जो कि पिछले कुछ समय से जारी है और अभी भी हम देख ही रहे हैं कि सीमित दायरा देखने को मिल रहा है। लेकिन जिस हिसाब से कॉटन की कीमतों में तेज़ी आ रही है और आगे जाके बिनौला खल की जो डिमांड बढ़ेगी, उसकी वजह से जो जानकार है वो लगातार यही बता रहे हैं कि बिनौला खल की जो कीमतें हैं उनके अंदर एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है। आपको बता दें कि केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक बिनौला खल दिसंबर के अंत तक लगभग 2850 तक का लेवल दिखला सकता है, जो कि काफ़ी अच्छा खासा लेवल है। और अगर इससे ज़्यादा तेज़ी की बात की जाए तो मार्च 2022 या फिर अप्रैल 2022 तक बिनौला खल 3800 तक का भी लेवल दिखलाता हुआ नज़र आ सकता, दिखा आ सकता है। आ, ये 3800 जो लक्ष्य है बिनौला खल का जो लेवल है काफ़ी बड़ा है, लेकिन केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक मार्च 2022 से अप्रैल 2022 के बीच बिनौला खल में ये लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। तो यानी कि बिनौला खल में एक काफ़ी अच्छी शानदार रैली, एक शानदार तेजी निकल के सामने आ सकती है, जो बिनौला खल की कीमतों को एक अच्छे लेवल्स पर लेके जाएगी। अब इसकी इंडस्ट्रियल डिमांड भी थोड़ी देखने को मिलेगी। हाल फिलहाल में जो इसकी अराइवल्स हो रही हैं उनकी वजह से थोड़ा प्रेशर बनता हुआ भले ही नज़र आ जाए, जिसकी वजह से 100-200 पॉइंट की गिरावट देखने को ज़रूर मिल सकती है, लेकिन जो निचले स्तर होंगे वो ऊपरी स्तर पर मुनाफा कमाने के लिए एक अवसर होंगे, एक अपॉर्चुनिटी होंगे, तो बिनौला खल में निचले स्तर पर खरीदारी करके चला जा सकता है। इसके आगे बात करें यहाँ पे अगर मसालों की, तो मसालों में हम देख रहे हैं कि सबसे पहले हल्दी का नवंबर वायदा 7338 पर है, 7560 का ही लगा चुका है, साढ़े तीन फीसदी की करेक्शन है। और हल्दी का दिसंबर वायदा 7472 पर कारोबार कर रहा है, 7708 का हाई लगा चुका है, इसके अंदर भी साढ़े तीन फीसदी की करेक्शन बनती हुई नजर आ रही है। हम देख रहे हैं कि आज हल्दी की कीमतों में कुछ करेक्शन के साथ कारोबार दर्ज किया जा रहा है, लेकिन जो हाइज लगे हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। दरअसल ये ऊपरी स्तर से एक मुनाफा वसूली बनती हुई नज़र आ रही है। हल्दी की कीमतों को हमने 7000, 7100, 7200 मैक्सिमम यहाँ तक कारोबार करते हुए देखा था दिवाली के पहले, लेकिन अब देख रहे हैं कि हल्दी की कीमतों में एक अचानक से उछाल देखने को मिल रहा है। इसके कुछ कारण हैं। दरअसल सबसे पहला कारण तो यह है कि जानकार अब बता रहे हैं कि हल्दी का जो उत्पादन है पहले के मुकाबले थोड़ा कम देखने को मिल सकता है। दूसरा, अब सर्दियां शुरू हो गई हैं, हल्दी की खपत ज़्यादा देखने को मिलेगी तो कंजप्शन बढ़ जाएगा, और जहाँ पे उत्पादन के आंकड़े कम बताए जा रहे हैं और कंजप्शन थोड़ा बढ़ना, तो ये वजह है जिसकी वजह से हल्दी की कीमतों में कुछ तेज़ी बनती हुई नज़र आ सकती है। और तीसरा कारण है हल्दी की निर्यात मांग। हालांकि निर्यात पहले के मुकाबले थोड़ा कम हुआ है, लेकिन निर्यात मांग अभी भी लगातार जारी है। निर्यात मांग होना और कम होना, निर्यात मांग ना होना और थोड़ा कम होना, दोनों में डिफरेंस होता है। तो थोड़ी कम हुई है निर्यात मांग, लेकिन ख़त्म नहीं हुई है। निर्यात मांग हल्दी की लगातार जारी है, जिसकी वजह से हल्दी की कीमतों को सपोर्ट मिलता रहेगा। तो ये सारे कारण हैं जिसकी वजह से हल्दी की कीमतों को सपोर्ट मिलता रहेगा। आपको बता दें कि हल्दी की जो कीमतें हैं ऊपर में 8000 तक जाती हुई नज़र आ सकती हैं। अभी जानकार लगातार यही बता रहे हैं हल्दी के अंदर। यहीं से बात करें अगर हल्दी के बाद अगर अब जीरे की, तो जीरे में हम देख रहे हैं कि जीरे का नवंबर वायदा 5525 पर है हल्की सी करेक्शन के साथ, और दिसंबर वायदा 5730 पर कारोबार कर रहा है, पाँच हज़ार पंद्रह हज़ार आठ सौ चालीस का हाई लगा चुका है। आ, जीरे का दिसंबर वायदा 15,730 पर है और नवंबर वायदा 15,525 पर। हम देख रहे हैं कि जीरे का जो दिसंबर वायदा है कंपैरेटिवली नवंबर वायदा के ज़्यादा तेज़ी के साथ कारोबार कर रहा है, क्योंकि नवंबर की एक्सपायरी पास है, इसकी वजह से अगले सौदों में जंप कर गए हैं। दूसरा, जीरे की जो निर्यात मांग है वो भी ठीक ठाक ही है। अब जो ट्रेडर्स हैं लगातार जीरे लेकर आ रहे हैं markets के अंदर, खरीदारी देखने को मिल रही है जीरे की, जिसकी वजह से जीरे की कीमतों को कहीं ना कहीं सपोर्ट मिलता हुआ नजर आ रहा है। तो निर्यात मांग और खरीदारी जारी रहना, जिसकी वजह से जीरे की कीमतों को सपोर्ट मिलता रहेगा। जानकार अब यहाँ से बता रहे हैं कि जो जीरा है वो 16,000 का लेवल दिखलाता हुआ नज़र आ सकता है और अगले साल यानी साल 2022 में जीरे की जो कीमतें हैं, जानकार अभी ऐसा बता रहे हैं कि 16,000 के भी ऊपर जाती हुई नज़र आ सकती हैं। तो अच्छी तेज़ी के लिए, जीरे में अच्छी रैली के लिए अभी से ही तैयार रहना ज़रूरी है। बात करें यहाँ से अगर धनिए की, तो धनिए का नवंबर वायदा देख रहे हैं 7,810 पर कारोबार कर रहा है और दिसंबर वायदा आठ हज़ार अड़सठ पर। हम देख रहे हैं कि धनिया का दिसंबर वायदा एक बार फिर से 8000 के ऊपर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। नवंबर वायदा को हमने 8000 के ऊपर कारोबार करते देखा था दिवाली से पहले, लेकिन उसके बाद से जैसे जैसे एक्सपायरी पास आती जा रही है, धनिया का नवंबर वायदा में एक सीमित दायरे में कारोबार बढ़ता जा रहा है। आ, इस बार धनिया का जो, जो अराइवल्स हैं, जो, आ, स्टॉक है markets में ठीक ठाक देखने को मिल रहा है, और दूसरा धनिया में भी इतनी हलचल देखने को नहीं मिल रही है, जिसकी वजह से धनिया की जो कीमतें हैं अभी कुछ समय तक ऐसी एक सीमित दायरे में कारोबार करती हुई नज़र आ सकती हैं। बात करें यहाँ से अगर अब ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो देख रहे हैं ग्वार का नवंबर वायदा 12,844 पर है और दिसंबर वायदा तेरह हज़ार चौंसठ पर कारोबार कर रहा है। 13,228 का हाई लगा चुका है, हल्की सी करेक्शन है। ग्वार सीड का नवंबर वायदा 6,780 पर कारोबार कर रहा है, दो फीसदी की गिरावट के साथ, और ग्वार सीड का दिसंबर वायदा 6,866 पर कारोबार कर रहा है और 6,990 का हाई लगा चुका है, दो फीसदी की करेक्शन है। हम देख रहे हैं कि ग्वार की कीमतों में लाल निशान के बावजूद जो लेवल्स हैं काफ़ी ज़्यादा आकर्षित हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छे खासे अट्रैक्टिव लेवल्स हैं ग्वार की कीमतों के, और तेज़ी के लिए अ, अगर यहाँ पे और अच्छी क्लोजिंग आती है, थोड़ी कीमतें ऊपर में जाती हैं, तो ग्वार में एक शानदार रैली निकल के सामने आ सकती है। ग्वार की कीमतों में ओवरऑल रुझान अभी तेज़ी का ही रहेगा, क्योंकि इस बार प्रोडक्शन ना के बराबर है, पिछले साल के मुकाबले लगभग आधा भी नहीं रह गया है, कम ही है, क्योंकि बार मुख्य उत्पादकों राज्यों में उस समय बारिश की वजह से जो ग्वार का उत्पादन है इस बार प्रभावित हुआ है और जो इंडस्ट्रियल डिमांड है ग्वार की वो भी ठीक ठाक ही देखने को मिल रही है। ओवरऑल रुझान ग्वार की कीमतों में तेजी का ही रहेगा। बाजार की जानकार रूपा मेहता के मुताबिक ग्वार गम ऊपर में पंद्रह हजार तक जाता हुआ नजर आ सकता है और ग्वार सीड एक बार फिर से सात हजार के पार जाती हुई नजर आ सकती हैं। तो ग्वार गम और ग्वार सीड दोनों में ही ओवरऑल रुझान हाल फिलहाल में तेजी का देखने को मिलता रहेगा। बात करें यहाँ से अगर एडिबल oil पैक में सोयाबीन की, तो हम देख रहे हैं कि सोयाबीन का नवंबर वायदा चौवन सौ पर कारोबार कर रहा है और दिसंबर वायदा भी चौवन सौ दस पर है। वायदा बाजार में सोयाबीन की कीमतों में भले ही नरमी देखने को मिली हो, लेकिन दिवाली के बाद कुछ जगह ऐसी है जहां पर मुहूर्त पर सोयाबीन की जो कीमतें हैं वो काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिली हैं। एक आधी मंडी में जो सोयाबीन का जो भाव है वो 9000 के ऊपर जाता हुआ नजर आया। 9100 पर लगभग 9100 का भाव कि एक किसान को सोयाबीन का मिलता हुआ नजर आया है। और जिस हिसाब से अब किसान घाटा खाने के बाद सोयाबीन को स्टॉक करके चल रहे हैं, होल्ड करके चल रहे हैं, किसानों का कहना है कि सोयाबीन की MSP भी नहीं मिल पा रही है, लागत निकालनी मुश्किल हो रही है, जबकि इतना महंगा बीज खरीद कर किसानों ने इसकी बुआई करी थी। और दूसरा, सरकार ने भी सोया खली का आयात करके सोयाबीन के किसानों का काफ़ी नुकसान किया है, ऐसा किसानों का क्या कहना है। और हमने देखा भी है कि सोयाबीन की जो कीमतें सोया खली के आयात के फैसले की वजह से सोयाबीन की जो कीमतें हैं वो काफ़ी नीचे जाती हुई नज़र आई हैं। जो सोयाबीन दस दस बारह बारह हज़ार तक बिकती हुई नज़र आ रही थी, अब वो उतनी आधी भी MSP पर भी निकल जाए वो भी बहुत बड़ी बात है। कुछ दिन पहले तक हमने सोयाबीन का दाम किसी किसी मंडी में सत्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल तक जाते हुए देखा था, जबकि जो MSP है वो उससे कई गुना ज़्यादा है। तो जब MSP पर ही नहीं बिक रही तो किसान भला गिरावट पर भी क्यों ही बेचेंगे, तब भी नुकसान उठा रहे हैं तब भी। तो इसलिए किसानों ने अब इसको स्टॉक करके चलना शुरू कर दिया है। और किसानों का ये भी कहना है कि जिस हिसाब से उत्पादन के आंकड़े ज़्यादा बताए जा रहे हैं तो ये भला कैसे संभव हो सकता है, क्योंकि किसानों के किसानों का ये कहना है अभी सोयाबीन के ऊपर कि बुआई के समय सोयाबीन का बीज उपलब्ध ही नहीं था, और जब बीज उपलब्ध इतना नहीं था इतनी ज़्यादा मात्रा में, तो सोयाबीन का रकबा इतना कैसे बढ़ सकता है। और सोयाबीन जो अवेलेबल थी उस टाइम पे, जो उपलब्ध थी, वो भी पूरी की पूरी बुआई के लिए यूज़ नहीं की जा सकती थी, क्योंकि सोयाबीन की जो फसल थी कुछ दागी थी, तो उत्पादन इतना देखने को नहीं मिल सकता। और अगर बाई चांस ऐसा कुछ होता भी है तो बेमौसम बरसात इस बार जो हुई है उसकी वजह से सोयाबीन की जो फसलें हैं काफ़ी बड़े पैमाने पर ख़राब हुई हैं, जिसकी वजह से जो प्रोडक्शन है, जो उत्पादन होगा सोयाबीन का, वो कहीं ना कहीं ज़रूर प्रभावित होता हुआ नज़र आएगा।
तो इसलिए किसानों ने अब खबरों पर ध्यान ना देते हुए सोयाबीन को स्टॉक करके चलना शुरू कर दिया। और देखा जाए तो किसानों ने ऐसा करके कुछ गलत भी नहीं किया है, क्योंकि किसानों को जब MSP भी नहीं मिल रही है तो वो भला गिरावट पर क्यों ही बेचेंगे, तब भी नुकसान उठा रहे हैं, तब भी तो इससे बेटर ही है कि किसान अपनी सोयाबीन को अभी होल्ड कर लें और कुछ समय अगले साल मार्च अप्रैल तक होल्ड करके रखें। जो सक्षम किसान है, होल्ड करने लायक हैं, वो होल्ड कर लें, तब तक सोयाबीन की जो कीमतें हैं कुछ बढ़ती हुई नज़र आ सकती हैं और किसानों को मुनाफा देती हुई नज़र आ सकती हैं। तब जाके सोयाबीन किसानों की जो लागत है कहीं निकल सकती है, अदरवाइज़ ऐसे ही सोयाबीन के कीमतों में गिरावट का रुख देखने को मिलता रहेगा। अगर मंडियों के अंदर सोयाबीन की जो आवकें हैं निरंतर बनी रहती हैं, लगातार बनी रहती हैं, तो अब किसान ही हैं जो सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी ला सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी होगी। फिलहाल बाजार की चाल में अभी के लिए बस इतना ही।